आज हम बात करेंगे very important topic as well as interested topic के बारे में जो कि youth में काफी famous रहता है जैसे कि आप जानते हो कि हमारे जो young generation है वो काफी interested है relationship में यानि कि वो relation में रहना चाहती है आपने देखा होगा जो youth है हमारा यानि कि जो young बच्चे है वो पहले ही husband wife का role नबा लेते हैं शादी से पहले Are you getting my point? निभाव no problem बट कुछ बाते आपको दिहान रखने होंगी यानि कि आपको हमारा Indian कानून भी जानना चाहिए ताकि कल को आपको कोई problem ना हो So let's start it, intro तो जैसा कि आपने थमनेल में पढ़ लिया था कि शादी का वादा करके सेक्स करना भारी पर सकता है जी बिल्कुल यह मैंने ही कहता है यह Supreme Court of India कहता है हमारा तो वो क्या कहता है? वो यह कहता है कि अगर आप किसी को शादी का ओफर देके उसकी मर्जी लेते हो sexual intercourse करने के लिए सरल सब्दों में कहें तो आप उसको शादी का जहांसा देकर सेक्स करते हो तो वो रेप की category में आता है जी बिल्कुल अब इसके लिए हमारे पास legal proof क्या है? तो legal proof यह है कि हमारे पास अभी recently एक judgment आई दी अनुराग सोनी वर्षिट स्टेट ऑफ 36 गड़ इसके मैं आपको स्टोरी सुनाता हूँ यानि कि इसके case की facts बताता हूँ इसमें क्या हुआ था तो होता है कि आए एक doctor साब होते है यानि कि एक person होता है वो doctor होता है उके? उसकी एक girlfriend होती है वो girlfriend होती है PhD यानि कि वो study कर रही होती है PhD की अब मैं आपे नाम लेना चाहूँगा नि क्योंकि victim का क्या होता है नाम लेना allowed नहीं होता और वगएरा वगएरा आप बस main story समझो और सीख लीजिये बस तो क्या होता है? उनके बीच में काफी affair चलता है तो जो doctor साब होते हैं जो हमारे male person होते हैं वो क्या करते हैं? उस लड़की को अपने पास बलाते हैं तो वो उनके पास जाती है ट्रेन से सफ़ार करके उनके पास जाती है तो वो उसको bike से drop लेने आते हैं, pick up करने आते हैं और वो एक room में रुखते हैं तो doctor साब क्या करते हैं कि उन पर physical relation बनाने का दवाव बनाते हैं जो लड़की होते हैं वो मना करते हैं वो बोलते हैं कि यह सब हम शादी के बाद करेंगे तो लड़का कहता है कि भई हमने शादी तो करनी है यानि कि हमने शादी तो करनी है तो लड़की मान जाती है कि भी शादी करनी है तो यहने कि वो consent ले लेते हैं और वो sexual intercourse करते हैं physical relation बनाते हैं अब क्या होता है लड़की आगले दिन वापिस चली जाती है अपने जहां भी वो रहती है hostel में चली जाती है तो क्या होता है कुछ time निकल जाता है तो लड़की लड़के को बोलती है कि चलो मेरिज कर लेते हैं इस पे लड़का आनागानी करता रहता है और bla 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 तो लड़की क्या करती है अपने family वालों को सारी सच्चा ही बता देती है कि हमने ऐसा सब कुछ कर लिया है और फिर बात में पता चलता है कि जो लड़का है वो भानने को तयार ही नहीं है तो लड़की के घरवाले और लड़की क्या करते हैं उसके खिलाफ रेप का केस फाइल कर देते हैं तो बात सैसन कोट में चलती है सैसन कोट से हाई कोट में आती है High Court से फिर appeal डलके वो Supreme Court में आती है तो Supreme Court साफ कहता है कि अगर आपने वादा किया है यानि कि अगर आपने वादा करके sexual intercourts किया है और फिर आप शादी नहीं करते तो it is a offense of rape यानि कि आपने एक rape ही किया है तो ये तो हो गई बात Supreme Court की यानि कि Supreme Court ने अपना decision दिया अगर आपके साथ ऐसा होता है यानि कि अगर आपको कोई शादी का जहासा दे कर आपके साथ कोई sexual intercourts करता है और बाद में शादी नहीं करता तो ये rape की definition में आता है अब कुछ लोग सोच रहेंगे कि sexual intercourts तो मरजी से हुआ इस वीडियो का moral ये है कि अगर आप ऐसा करते हो तो कि रिपया ऐसा ना करें किसी को शादी का जहासा दे के उसके साथ sexual intercourts ना करें अगर आपने शादी करनी है तब अलग बात है लेकिन अगर आप किसी का ऐसी फायदा उठाते हो तो आप बिल्कुल ना करें ये तो हो गई मेल के लिए अगर आप फीमेल हो यानि कि अगर आपके साथ ऐसा होता है कि कोई आपको सादी का जहासा दे के आपके साथ sexual intercourts करता है और वगएरा वगएरा सारा कुछ करता है तो आपको क्या करना है तो आपको बिल्कुल रेप केस फाइल करना चाहिए अब कुछ लोग सोचते हैं कि बही रेप केस फाइल करने से कि हमारी इज़त वापस आ जाएगी तो देखो बही इज़त वापस आए या ना है लेकिन उस जिसने गलत किया है उसको तो सजा मिलेगी ना अगर आप मेल है अगर आप बॉय हlor तो आप अब कभी भी ऐसा ना करें जिसे की आप जिन्दगी तबाह ना करें क्योंकि तबाह की लाईफ भी होती है कल को और रेप कैस होता तो आप भी साथ साल से लेके लाईफ इंप्रिजनमेंट तक जेल हो सकती है Okay? So, I hope it is कि